नमस्कार, TarunIAS में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जिस विषय पर हम चर्चा करने वाले हैं वो विषय संपूर्ण संसार के देशों में कौतूहल में डाल दिया है, जिसके कारण आज विश्व में तृतीय विश्व युद्ध की संभावनाएं उत्पन्न हो चुकी है। मैं बता बात कर रहा हूं रूस और यूक्रेन के बीच उत्पन्न हुए विवादों के बारे में। चलिए विस्तार से समझते हैं। हाल के अखबारों में आपने पढ़ा होगा, ये बात तो आप सभी जानते हैं कि दुनिया की बड़ी-बड़ी महाशक्तियां और उनके नेता अब तक पुतिन के दिमाग और उनकी कार्यशैली को समझने में पूरी तरह नाकाम रहे हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस देश के नेताओं को असमंजस में डाल दिया है और ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि आखिर भारत के दिमाग में क्या चल रहा है। भारत शायद दुनिया का इकलौता ऐसा देश है जिसने संयुक्त राष्ट्र में वोटिंग के दौरान अनुपस्थित रहा, एक तरह से रसिया का समर्थन किया, लेकिन दूसरी तरफ इसी वोटिंग के कुछ घंटों बाद प्रधानमंत्री ने क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग यानी कि क्वाड की वर्चुअल बैठक में हिस्सा भी लिया, जिससे अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन और जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा शामिल हुए। यहां गौर करने वाली बात यह है कि क्वाड में केवल यही चार देश हैं और इनमें भारत को छोड़कर बाकी सभी तीनों देशों ने रूस के खिलाफ कड़े आर्थिक प्रतिबंधों का ऐलान किया है, लेकिन भारत ने अब तक ऐसा कुछ नहीं किया है। लेकिन इसके बावजूद भारत क्वाड में भी हिस्सा ले रहा है और वो रूस और यूक्रेन के मामले पर भी अपनी निष्पक्ष भूमिका साथ लेकर चल रहा है। और इसी संतुलन ने अमेरिका जैसे देशों को यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि आखिर भारत के दिमाग में क्या चल रहा है। अब चलिए बात करते हैं क्वाड के गठन के उद्देश्य का। दरअसल क्वाड का गठन वर्ष 2004 में हुआ था और इसका मुख्य उद्देश्य इंडो पैसिफिक इलाकों के सुरक्षा सुनिश्चित करना था। इंडो पैसिफिक हिंद और प्रशांत महासागर एक बड़े इलाके को मिलाकर बना है और इसकी सीमाएं भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका को छूती है। अब क्योंकि नक्शे पर इसका आकार चतुर्भुज का तरह है, इसीलिए इसे क्वाड कहा जाता है। इसी इलाके में साउथ चाइना सी भी आता है, जिसे लेकर चीन के नौ देशों के साथ विवाद है। संक्षिप्त में हम बात करें तो क्वाड चीन के खिलाफ तैयार किया गया एक षड्यंत्र है। अमेरिका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया के एक संगठन है, लेकिन अब अमेरिका चाहता है कि इसके उद्देश्यों को विस्तार हो और इसके चीन के तरफ रसिया को एज ए एजेंडे के तौर पर इसे घसीटाता है, जबकि भारत ऐसा कभी नहीं चाहेगा। आज से दो महीना पहले तक अमेरिका का पूरा ध्यान चीन पर था, लेकिन अब ये फोकस चीन से रूस पर शिफ्ट हो रहा है। लेकिन भारत का हित इसमें है कि वो एक ऐसे सुनिश्चित करे कि क्वाड चीन की विस्तारवादी नीतियों को रोकने के लिए काम करने करता है। प्रधानमंत्री मोदी इस दिशा में कोशिश कर रहे हैं कि आज की जो बैठक पर फोकस अर्थात हिंद और प्रशांत महासागर में भारत के हितों पर ही था, चीन के खतरे को लेकर था, या कह सकते हैं कि भारत ने रूस पर भी सीधे तौर पर कुछ नहीं कहा। यहां तक कि महाशक्तियों के बीच एक संतुलन कैसे बैठाया जाता है, ये आज हमारे देश के प्रधानमंत्री ने पूरी दुनिया को बताया है। अब चलिए बात करते हैं तेल की बढ़ती कीमतों से रूस का क्या फायदा है। गौरव, आपका गौरतलब है कि रूस और यूक्रेन के बीच छिड़े इस युद्ध का सबसे ज्यादा असर कच्चे तेलों की कीमतों पर पड़ा है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में 11 साल बाद कच्चे तेल की कीमतें 113 डॉलर प्रति बैरल पहुंची और अनुमान है कि अगर ये युद्ध 15 दिन और चला तो ये कीमतें 130 डॉलर प्रति बैरल भी हो सकती है। लेकिन क्या आपको पता है कि जिस रूस की वजह से कच्चे तेल की कीमत में ऐतिहासिक वृद्धि हुई है, उसी रसिया को इसका सबसे ज्यादा फायदा हो रहा है। अमेरिका के बाद रूस कच्चे तेल के उत्पादन करने वाला दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है। रूस प्रतिदिन एक करोड़ दस लाख बैरल कच्चे तेल का उत्पादन करता है, जिनमें 50 से 60 लाख बैरल कच्चे तेल वो हर रोज दुनिया के दूसरे देशों को निर्यात करता है, यानी दूसरे देशों को बेचता है। और इन देशों में Germany, Italy, Netherlands, Poland, Finland, Lithuania, Greece, Romania और बल्गेरिया जैसे पश्चिमी देश शामिल हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि रूस जो कच्चा तेल बेचता है उसका आधा हिस्सा इन्हीं देशों को मिलता है। अब हम बात करते हैं तेल से संबंधित एक ऑर्गेनाइजेशन जिसे आप ओपेक कहते हैं। ओपेक अर्थात organisations of petroleum exporting countries, OPEC. OPEC क्या है इसकी बात हम करते हैं।
अब पॉइंट ये है कि पश्चिमी देश चाहता है कि रूस की घेराबंदी के लिए ओपेक देश कच्चे तेल का उत्पादन बढ़ा दे ताकि वो रसिया पर अपनी निर्भरता को कम कर सके और रूस की तेल कंपनियों को इससे ज्यादा से ज्यादा नुकसान हो। लेकिन ओपेक देश ने ऐसा करने से मना कर दिया। इन देशों में ईरान, इराक, कुवैत, यूएई और सऊदी अरबिया जैसे देश हैं। सऊदी अरब तो कच्चे तेल का उत्पादन करने वाला दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है। यानी कि ओपेक देश के इनकार करने से पश्चिमी देश चाह कर भी तेल के लिए अपनी निर्भरता को रसिया से घटा नहीं पा रहा है और कच्चे तेल की कीमतें बढ़ने से रसिया को फायदा ही हो रहा है। अनुमान है कि अगर इस साल कच्चे तेल की कीमतें औसतन 90 डॉलर प्रति बैरल से ज्यादा रहती है तो रसिया को लगभग पैंसठ बिलियन डॉलर यानी चार लाख सत्तासी हजार करोड़ रुपए का अतिरिक्त फायदा होगा। यानी रसिया की तेल कंपनियों को इस संकट से जबरदस्त मुनाफा होगा, जबकि ऐसे देश जो कच्चे तेल का उत्पादन नहीं करते हैं, जिनका इस युद्ध से कोई लेना देना भी नहीं है, उन्हें इनकी भी भारी कीमत चुकानी होगी। उदाहरण के लिए भारत, भारत दुनिया में कच्चे तेल का आयात करने वाला टॉप तीन देशों में शामिल है और यही वजह है कि इसकी कीमतें हमारे देश की अर्थव्यवस्था और आम लोगों की जेब को सीधी तौर पर प्रभावित करती है और अब भी ऐसा हो रहा है। आने वाले दिनों में हो सकता है कि पेट्रोल डीजल महंगा हो जाए, सब्जियां, फल और दूसरी चीजें के दाम ट्रांसपोर्टेशंस की वजह से बढ़ जाए और इससे भारत के बाजारों में एक अस्थिरता की भी पैदा हो सकती है। यानी युद्ध शुरू करने वाला रूस को तो इसका फायदा होगा, लेकिन भारत और दूसरे देशों को इसका नुकसान उठाना हो सकता है। यह प्रश्न अभी भी स्पष्ट नहीं है कि इन कारणों के पीछे भारत का क्या विचार है। तो ये था क्वाड से संबंधित बातें। इसी प्रकार से इस चैनल पर आप जुड़े रहें और आपको समसामयिक घटनाओं की जानकारी आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।